हर्याणा के मुख्य मंत्री नायब सिंग सेरी ने गुरुग्राम में जाट कल्यान सभा के भवन का शला न्यास किया और जाट समाज को बढ़ाई देते हुए उन्होंने कई भवन सभी वर्गों के काम आएगा उन्होंने कहा है वही मुख्य मंतरी नायब सिंग सैनी ने देवाडी में ड्रावतुलाडराम स्टीटि Fraktion से देवाडी हाफ महरातन को खरी ज़नी दिखाई और कई बड़ी खोशना आए भी की ये रिपोर्ट देखे अर्याना के मुख्यमंत्री नायव सिंग सैनी ने गुरुग्राम के सेक्टर दस अस्थित अल्पाइन कॉंविनेंट स्कूल में जाद कल्यान मच द्वारा आयुजित कारक्रम में बत और मुख्य अतिती शिर्कत की स्थानी लोगों के साथ दूर दराज से आने वाले लोगों को भी लाप मिलेगा भवन निर्माल के लिए सिंग सैनी ने एच्छे कोकोश्ट से 31 लाग के विद्धिय साहता के घोश्टना भी की मैजाड कल्यार सभाने सीम से भवन की पार्किंग के लिए जमीन उपलब्द करवाने की मांगी इस पर सीम नायब सिक्जैनी ने हरेना सरकार की नीती के मताबक इस मांग को पूरा करवाने का अश्वासन दिया अच्छा है जब इस परकार का संस्थान कहड़ा होता है लोग भी आते हैं कारकरम होते हैं उसके लिए पार्किंग के भी विवस्था होनी जलूरी है मैं बिल्कुल आपकी समांग को सारा ववस्था देख करके कि उसका क्राइटेरिया क्या है उस क्राइटेरिया के अंदर जितना भी मेरे से हेल्प होगी मैं एक अदम आगे बढ़ करके आपको ये जमीन दलवाने के लिए पुरी हेल्प मैं उसका बढ़ करें हर्याना के मुख्यमंत्री नायव सिंग सैनी ने कहा कि प्रधानमंत्री नरिन मोदी की नेत्रत में केंद्र सरकार और हर्याना सरकार में डेबल इंजिन की सरकार ने पचले दस वर्षों में मिशन मोड में अभियान चला कर तेजी से विकास किया हर्यार का हर्जला आज राश्ट्री राजमार्गों से जुड़ चुका है सीम ने कहा गुरुग्राम की बात करें तो 14 गंटे में मुंबई तक 6-7 गंटे में कट्रा पहुच कर मा वैशनो देवी के दर्शन किये जा सकते हैं उनने कहा कि सरकार ने किसानों की भलाई के लिए कई कदम उठाए हैं मोखेबंत्री नायव सिंग सैनी ने रविवार को रिवारी में अराव तुला राम स्टेडियम से रिवारी हाफ मैराथन को हरी जंडी दिखाई सियम ने इस मौके पर मौझूद जंसमों को संबोधित किया कहा मैराथन और रहगिरी कारक्रम सामाजिक सद्भाव के साथ स्वास्त सुधार में फ्रिणा दायक होते हैं अराज सरकार के और से हरणा उदय आउटरीच कारक्रम के तैट इस तरह के आयोजिन लगातार हो रहे हैं उनोंने हाफ मैराथन में हजारों की संख्या में मौझूद धावकों के साथ दोड लगाई सियन ने रवाडी में राव तुलाराम स्टीडियम को लेकर घोष्णा की स्टेडियम में वीर सपूत राव तुलाराम की प्रतिमा लगवाने की घोष्णा सिंधेटिक ट्रैक बनवाने की दिशा में उठाय जा रहे कत्मों को सरलता से पूरा करवाने के निर्देश मुख्यमंत्री ने दिये जिला मुख्याले के स्टेडियम में खिलार्यों को इसे बैतर खिलवाता वर्ण मिल सकेगा मुख्यमंत्री नायव सिंग सैनी ने हाफ महराथन के दौरान हर घर तरंगा अभियान के तहत अराज्ट्री ध्वच हाथ में लेकर युवाश्रक्ति को नई उमंग नई उर्जा के साथ आगे बढ़ने के लिए प्रिरित किया सियम ने कहा अगामे 15 अगस तक हरण प्रदेश में इस अभियान के अंतरगत तरंगा यात्राय निकाली जा रही है और लोगों में देश बक्ती की उर्जा का संचार करते हुए अराज्ट्री एकता अखनता को बनाय रखने का संकल्प लिया जा रहा है जब भी 15 अगस या 26 जनुरी का दीन आता है हर घर के उपर लोग तरंगा लगाते हैं अब की बार भी एक हर घर पे तरंगा लगाएं ये संकल्प लेकर के जो देश बक्ती की भावना आगे आती है और हम जब देखते हैं पिछले दस वर्षों में आदणिया नरेंगर मोधी जी के नेत्रितों में ये भारत सुरक्षित और मजबूत हुआ है भारत की समस्याओं का समधान हुआ है और आज ग्रीव विक्ती तक सरकार ने विभिन परकार की योजनाएं चला करके उनको मजबूत करने का काम किया है सीम नायब सिंग सैनी ने कहा फेट इंडिया मोव्मेंट के तहट युआ वर्ग नर्शीले पदार्थों से दूरी बनाते हुए स्वास्त पर फोकस कर रहा है सीम ने कहा सुखत स्वास्त के साथ ही हर्याना विकास के तरफ निरंतर आगे बहता रहेगा धारत 24 के लिए चन्रीगर से डॉक्टर थानिश्वर शर्मा की रिपूर्ट